हेलो जी कैसे हैं आप सभी सुना अपने इसकी वाज कितनी ही क्रिस्पी बनके मठरी हमारी त्यार हुई है जी हाँ यह नवरात्र में खाई जाने वाली मठरी बहुत ज्यादा क्रिस्पी बनती है और एक बार आप इसको बना लेंगे न दोस्तों तो पूरे नौ दिन तक इसक अगर आप रोस्तेट मुंफली लेंगे तो यह वाला जो प्रोसेस है अब टोटली स्किब्भी इसको कर सकते हैं दो से त्री मिनट के लिए इसको अच्छे से हम रोस्त कर लेंगे जब इसमें त्री त्रीट की वाज आना शुरू हो जाएगी इसका मतलब जो हमारी मुंफल है अच्छे से रोस्त हो चुकी है एक दो यह भी पेलीन है रोस्त हो चुकी है इस इसको बन कर दिया था कि morte को हम पेट मिन्ड लेंगे और इसको हम घंड़त कर लेंगे इसको हम सब्सक्राइबिगा खिणा बड़ते हमसें में घ्लक यह पसेंगी अगर नहीं चान हो प्ल्स मोड में इसको हम ग्राइंड कर लेंगे दर्दरह हम ने इसको देखे पीस लिया है इसी तरीके का जो दर्दरह है आपको पीस लेना है अब इसके लिए हमने दो उबलेवे आलू ले लिये हैं अब क्या गरेंगे दोस्तों एक रेटर से आलो को अच्छे से आम कदुगस करना स्टार्ट कर देंगे दोस्तों इस मठरी को आप एक बर बना लेंगे तो पूरे नौ दिक तक आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं बिल्कुल भी खराब नहीं होने वाली है शांग को जब भी अब इसमें हम डाल दिया है जीरा अब इसमें हम डाल देंगे स्वादनुसा सेंधा नमक और थोड़ी से मैंने कुट्वी काली मिर्च का यूज किया है आप इसमें से अगर कुछ भी अगर नवरात्र में नहीं खाते हैं तो आप उसको टोटली स्किप कर सकते हैं अब यह हमने रोज करें थी ना मुंगफली चार से पांच चमच हम पहले डाल के देखेंगे अगर जुरत पड़ी उसके बाद हम इसको फिर से आड़ान कर देंगे दोस्तों यह वाली मठरी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती है अब एक बार इसको बना लेंगे तो टेंशन फ्र जांटे उट होगी को मुठीा शचाहिए कि हमत्री के लिए इस ते जो होगा मत्री में घस्तवा बनतों दे चाहिए तो बहुत ज्यादा बनाएगी आप जुब लिठाधिन यह सangenे कई और करता कि आलु में धोस्तों मौईसस्र ज़्ऩर होताा है तो आलु के मौईससर से ही आटा अच्छे से गुंड जाता है दोस्तों उसी तरीके से आठा तोइए भी थोड़ थोड़ा पानी डालिएगा तक्रीबन दो से तीन चम्मच मेरको पानी के इसमें लगे हैं इससे ज्यादा पानी का भी यूस मत करिएगा यह देखी आटा जो है हमारे अच्छा से गोंद चुका है यह मैंने सामक के आटा के यूस किया है अगर आप चाहे तो आप कु साथ मिनट के लिए ताकि जो आठा है अच्छे से रेस्ट हो जाए तब अगला प्रोसेस स्टाट करेंगे दोस्तों यह जो मत्री है ना एक बर आप बना लिए बिल्कुल टेंशन फ्री होने वाले और बहुत ज्यादा टेस्टी बनके तयार होती है यह देखिए दोस्तों फांट से साथ मिनट हो चुके हैं जो आठा है अच्छे से रेस्ट हो चुका यह आठा थोड़ा सा चिपकता है दोस्तों आप पहले से हातों को ऑल से ग्रीक्री जेगे ऑव मज़ेदाल लगती है अप चाहे तो किसी और की शेप में भी इसको बना सकते हैं पर मुझे गोल ह पर देना और दौब होगा वाता गरम होने के लिए को मीडियूमभ उप उइल में इसको हम फ्राइआ करना स्टाजह कर देंगे ृक आक the मत्री में ढालते जाएंगे उसको अच्छह से हम प्रैकर लेंगे पहले जो इसको हम मीडियूम कर देंगे अब उलट उलटके इसको त्रस को त्यार मजे सकते हैं Eli त्यियुत नहीं होते हैंि यह मतरी बिल्कुल भी खराब नहीं होते हैं इसлять मतरी उससा खराले होने वाली है दोस्तों अगर आप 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 इसको बच्चों को टिफिन बॉक्स में भी पैक करके दे सकते हैं अब इसे जरा हम दूसरा बैच भी फ्राइ कर लेते हैं इसको भी हम पहले लो फ्लेम पे फ्राइ करेंगे जब थोड़ा सा अच्छा सा इसमें कलर आ जाएगा फि खस्ता करारी जो मठ्री है ना हमारी बनके तयार हो चुकी है आप इस मठ्री को दोस्तों कब ट्राइ करेंगे कमेंट करके मुझे जरूर बताईएगा और अपने फीडबेक्स में मेरे से जरूर शेयर कर रहा करिए और अगली रेसिपी में आपके लिए फॉन से लेकिया मिलते हने क्सिव प्राइगे